हेलो वर्बन दिस इस स्वेश एर और यह हमारी सेकंड पार्ट है हमारी मेल उर्थरा की तो फर्स पार्ट मैंने डिसकस कर रखा है उसको आप पहले देख लीजाएगा उसके बाद अब सब्सक्राइब को इसमें मैंने बेसिक्स की बात करी है बेसिक्स मतलब एंटियर उर्थ को इसको D satellites करेंगे यह यह था नोट्स पहले पाट को जैसा कि प्रीप्रोस्टेटिक तो नाम से क्लिये रहे होता है और bladder जहां से neck of the bladder end करता है या bladder खतम होता है या base of the bladder कह सकते हो वहां से लेके कुछ पार्ट जहां से prostate take eurethra start होता है या prostate gland start होती है उतने से गवां pre-prostatic part कहते है ठीक है तो इसकी length जो होती है 1 cm long होती है यह सारी चीज़े भी हम diagram पर discuss करेंगे पहले हम theoretical points discuss कर लेता है ताकि diagram पर समझने में easy हो ठीक है तो यह extend करता है हमारा base of the bladder कह सकते हो या तो neck of the bladder to the prostate अब prostate में एक specific part होता है वर्ग मॉन्टैनम ठीक है इसको वर्ग मॉन्टैनम कहता है यह हम discuss करेंगे क्या होता है यह diagram पर सारी चीज़े आगे वीडियो में discuss करेंगे और इसको seminal colicus coliculus भी कहा जाता है इसके दो नाम है तो यह बेगे सब ब्लाडर से seminal coliculus तक extend करता है ठीक है और इसके अंदर एक smooth muscle होती है ठीक है smooth muscle जो surround करती है हमारे इस एरिया को एक्किली वो sphincter होता है smooth muscle का बना होता है इसको हम internal sphincter कहते है या तो उसको pre-prostatic sphincter भी कह सकते हो या तो और वो present होता है pre-prostatic bladder के पास ठीक है या तो neck of the bladder पर तो इसका important काम यह होता है कि यह जो contract मतलब इसके अंदर सिर्फ sympathetic fibers होता है जिसके कारण यह contract करता है और contract करने के कारण कोई भी जो semen होता है जो semen ejaculate के वक जो नीचे या फिर आगे के तरफ जो जा रहा है वो retrograde नहीं आता है retrograde का मतलब पीछे नहीं आता है तो इसके contraction के वज़े से यह pre-prostatic part को contract कर देता है जिसके गरण जो semen है जो आया है हमारा ejaculatory duct similar repetitive system से हमारा urinary system में वो चीज जो semen है वो वापस नहीं जाता हमारा bladder में तो इसका यह main काम है जो pre-prostatic इसका function है clear अब यह diagram पर हमने बेसिक बात कर ली थी कि pre-prostatic क्या होता है यह वाली पहली वीडियो में तो हम एक बार और overview ले लेते हैं तो इसके नीचे हमारा prostatic part आता है जो gland तक होता है और यह जो तीसरा clear हो है इतना अब यह चीज तुम्हें clear होगी pre-prostatic part क्या होता है तो अब जो इंटर्नल यह जो मसल देख रहा हो न यह spinners है यह है हमारा internal urethral spenter और यहां से prostate gland की जो gland के जो elements है वो इसमें आते हैं हमारे gland में opening होती है prostatic urethra में अभी बात करेंगे उसके भी ठीक है तो वो जो ejaculation होता है सेमेन का वो वापस ना जाए इसके लिए यह जो spinners होते हैं यह contract कर रहते हैं pre-prostatic part को ठीक है तो यही main काम है इसका ठीक है अब आगे बढ़ते हैं prostatic part में प्री-prostatic part बहुत चोटा सा है अब प्रोस्टेक की बात करता है प्रोस्टेक पार्ट लंबा होता है ठीक है तो फूर सेंटिमेटर लॉंग होता है और हाँ प्री-prostatic part को क्रॉस सेक्शन में देखोगे क्रॉस सेक्शन मतलब यूं कट करोगे अगर इसका सेक्षन में अलग लग लग देखता है तो यह 3-4 सेंटिमेटर लॉंग होता है यह सेकंड पार्ट हमारा प्रोस्टेक पार्ट नामसे लिए रहे प्रोस्टेक मतलब प्रोस्टेक उरेथ्रा के इच साइड इसके प्रोस्टेटिक ग्लैंड होगी और उसके अंदर जो होगा वो प्रोस्टेटिक पार्ट होगा ठीक है तो यह सराउंडेड वई प्रोस्टेटिक ग्लैंड सबसे वाइडेस्ट पार्ट होता है यह ठीक है और डाइलेटेड पार्ट होता है most widest and dilatable part यह fusiform shape का होता है coronal section में जब हम उसका coronal section लेंगे coronal का मतलब यू लेंगे जब यू का मतलब sagittal होता है तुम जानते हो side से देखते हैं coronal मतलब हम बीच से काटगे उसको सामने से देखते हैं जब सामने से देखेंगे तो इसको fusiform shape कहेंगे transverse हम यू काटते हैं तो इसी तरह coronal section होता है जिसमें हम इसको fusiform shape ये दिखाई देगा अब ये बात होगी prosthetic part की तो prosthetic part में जो उसकी posterior wall होती है चलो हम एक बार prosthetic part को देख लेता है अब देख रहे हैं ये ये देख रहे हो ये हमारा coronal section इस diagram में तुम देख पा रहे हो ये हमारा prostate gland यहां से start हुई है और यहां seminal colliculus के हमने बात करी थी ये part है seminal colliculus ये वाला इस सा ठीक है तो जो pre prosthetic part होता है वो neck of the bladder से लेके यहां तक कम से कम extend करता है यहां तक इसके extension यहां तक होती है तो वही हमने उपर लिखा था भी अब देखो इसमें जो ये जो हमारा prostate gland है ये yellow वाली तुम देख रहे होगे ये prostate gland है sides में on each side अब ये जो shape बना रहा है इसको ही हम fusiform shape कहते हैं ठीक है ये fusiform जैसा देख रहा है तो ये coronal section में fusiform shape जैसा दिखाई देता है अब इसके अंदर ये जो features है इसके अंदर जाए तुम openings देख रहे हो छोटी छोटी ये posterior wall में present होती है इसी prostatic verithra में तो ये इसके specific features होते हैं उसके हम theoretically हम बात कर लेते हैं ठीक है अब जिसे diagram में देख रहे होगे यहां से अब इसके अंदर जो इसकी पीछे की wall होती है posterior wall prostatic urethra की उसमें कुछ openings होती है और कुछ specific features होते हैं उसके हम theoretically बात कर लेते हैं फिर हम diagram पे relate करते हैं ठीक है तो अब देखो urethral crest होता है crest का मतब जानते हैं थोड़ी उबरी होई चीज उठी होई चीज तो यह lumen of the urethra में present होती है और यह longitudinal folds होता है यह किसका बना होता है यह longitudinal folds होते है mucosa के तो mucosa की एक दो layer से मिलके यह बनते हैं और यह थोड़ा सा यह उबरे होते हैं उठे हुए होते हैं जिसके गारण इसको crest का आ जाता है तो यह midline में present होते हैं तो इसके center में पीछे के तरफ उसके बाद sinuses होते हैं तो यह sinus क्या होते हैं यह depressions होती है on each side of the crest जो crest है हमारा यह crest जो हमारा है इसके sides में हमारे पास sinuses होते हैं prosthetic sinuses तो यह sinus के अंदर कम से कम 15 से 20 openings होती है prosthetic glands की जो secretions है उसके लिए prosthetic glands से secretions आ रहे हैं वो इनहीं sinus के through urethra में आती हैं तो यह present होते हैं हमारे prosthetic sinus prosthetic urethra के अंदर फिर तीसरा पार्ट हमारा colliculus seminalis है जिसको हम very montanum कहे थे और अभी हमने इसकी diagram में भी बात करी थी ठीक है अभी हम और detail में बात करेंगे तो यह midway में होता है urethral crest के ठीक है और जो urethral crest होता है यह enlarge हो जाता है बीच में और वो ही एक circular elevation form करता है जिसको हम colliculus seminalis कहते हैं है तो seminal colliculus ठीक है clear हो इतना अब इसका एक चौथा पार्ट होता है prostatic utrical ठीक है इसको हम चलो last में देखते हैं पहले इन तीन पार्ट को हम एक बार diagram पे देख लेते हैं ठीक है अब जैसे हमाने बात करी थी यह पीछे की तरफ होते है prostatic रिथ्रा में चलो यह बाला diagram देखते हैं यह ज्यादा अच्छा diagram है ठीक है अब देखो तो अब यहां से हमारा neck of the bladder से यह हमारे internal urtheris puncture है यह orange देख रहे होगे ठीक है cut section है यह भी coronal section है ठीक यह prostate glands है side में purple वादी तुम देख रहे हो अब जैसे यह fusiform shape ले रहे है या circular shape ले रहे है तो एक elevation आ रहा है इदर यही जो elevation आ रहा है इसी part को हम कहते है seminal colliculus तो यही line हमने लिखी थी यहाँ पर in the mid way urethra crest is enlarged to form a to form a circular elevation ठीक है उसी को हम seminal is colliculus कहते है crest के रहादा luminal way has longitudinal fold of mycosa in the mid line तो यह mycosa है और यह lumen है हमारा यह blue देख रहे हूँ यह lumen है प्रोस्टेटिक और इथ्रा का उसके अंदर यह longitudinal folds के crest है इसको इथ्रा crest के लिए पहला feature दूसरा seminal colliculus center में एक circular elevation है उठा हुआ उसको हमने seminal colliculus के दिया अब हमने प्रॉस्टेटिक sinus की बात करी अब प्रोस्टेटिक साइनस देखो क्या होता है प्रोस्टेटिक साइनस कुछ नहीं होता है यह openings होते है glandular elements of the glands की तो यह each side किसके present होता है प्रош्टेटिक साइनस on each side of the crest तो देखो यह crest है हमारी ये crest है, ये हमने crest ही बात करी थी, चुलो एक बार score up कर देते हैं, ये crest ही, ये folds के जो बने थे, इसके sides में ये जो area देख रहे हो, गढधा, ये groove देख रहे हो, sinus का मतलब गया होता है, groove, कुछ deep मतलब, तुमको थोड़ा सा अंदर मिलेगा sinus, इसके अंदर हमारी, ये हमारे prosthetic sinus है, ये each side है, वही हमने line लिखिया है, ये depression, ये depression है मतलब, depression मतलब groove, एक ही बात है, on each side of the crest called prostatic sinus, ठीक है, each side of the crest, clear, ये तीन पार्ट के लिए रोगे होगे होंगे, मुझा लगता है, ठीक है, आगे बढ़ता है, हम प्रोस्टेटिक यूटर के लिए बात करता है, ये important part है, अब ये लगए small blind, blind ended pouch होता है, ठीक है, पहला point इसके लिए, और ये thought to be homologous होता है, uterus और vagina के female में, अब ये similar माना जाता है, कि uterus और vagina जो female में parts होता है, उसका ये homologous होता है, prostatic uterical, ठीक है, इसका हम vaginus masculinus कहते हैं, ठीक है, it opens as a slit-like orifice in the center of seminal colopolis, जो हमने circular elevation की बात करी थी, longitudinal folds जो नीचे आके fusiform shape बन रहा था, जो seminal colopolis था, center में, उसके अंदर एक orifice होती है, orifice मतलब एक छेद कह सकते हो, छोटा सा एक छेद होता है, और उसी को हम small blind ended pouch कहते हैं, और या slit-like orifice कह लो, तो वो present होती है, center of the seminal colopolis, ठीक है, अब just on the either side of the prostatic uterical, so ये जो orifice है, इ इसमें ejaculatory duct की openings होती है, ठीक है, तो हमेंने बताया है कि ये ejaculatory duct कहां से आती है, ये वर्ट्री सिस्टम से आती है, डॉप्री सिस्टम मतलब, जो हमारा समन है, वो कहां से आ रहा है, इधर से प्रोड़क्शन की हो रही है, वो फिर ejaculatory duct के थूरू, ये जो फिर ejaculatory duct है, उसकी openings in prostatic urethra में हो रही है, ये openings in prostatic urethra में हो रही है, वो इसके sides में present होती है, prostatic utrically के तो ये प्रोस्टिक यूट्रीकल जो होता है, ये बहुत important होता है, केजिध या रिमी और राइप्रेटरांटे को में में गर्टन करता हैं में किन्सक्रेट थृट्ट हम अपिछ पर अससे दिन्सक्रायि ए क्रनेक्षिन ठेव हो इने हम अभी और अभी एक होगी मुआपी राज़् परी ग्रिट्टग में और भीक इसके साइड मैं डेखो कुछ ओपनिंग हैं जो से में ठीजू और फिर प्रिक्रेटिव सेक्रीशन है वह आँ रहा है पॉस्टेटिक रॉ अजय रिद्रेत्ध कि अन्दर इसकी अवर्टे aja का इन से के लिए वह प्रीनन हो ने असा नेीज थी कि उब Czech सनि इसमें न सबस्ति अधर रिख मिजबें आसके प्लिए अब अब आगे ऐसेधा क्या होता है है सबसे नहारो एस बात करें ना तो इस बोध में बोध में मूवन में सराउंड करता है किस से स्पिंक्टर से एक्सटरनल यॉरेथ्रिल स्पिंक्टर से यह सबसे नेरोस पार्ट होता है लीस डालेटेबल पार्ट होता है इसके अंदर बहुत सारी मुकस ग्लांड होती है माईनीट बहुत छोड़ी-छोड़ी मुकुस ग्लाड्ट रॉजेंट तो में मिलनस पार्ट हमने फ़र्स पार्ट में बात करी थी कहां होता है पर एक बार और देख लेते हैं देखो यह रहा देखो यह रहा यूरो जनाटल डाइफरम ठीक है और इसके अंदर यह हमारे डीपरेनिल पाउच है यह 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 जनाटल संटीमेटर उपर वाले वान संटीमेटर ठीक है यह तीन पार्टस है पुस्टेयर युथराम है जिसके लें बाद कर ली और कुरूनल सेंट्चशन में इसको कट करेंगे रहा है स्री स्टार शेप का इसका लुमन देखे जाना ब्रेंस पार्ट का यह होता है स्टार शेप या तो स्टिलेट शेप तो यह था देखो posterior urethra, male urethra का part, next video में anterior urethra की बात करेंगे उसके बाद blood supply lymph तो लाइक करना चैनल को सब्स्राइब करना अजादे जादे शेर करना थैंक्यू